जिलाधिकारी बिजनौर उमेश मिश्रा द्वारा कलेक्टर इच्थित महात्मा बिदूर सभागार में जिला सैनिक कल्यान एवं पुनर्वास विभाग द्वारा आयोजित जिला सैनिक बंधू की बैठक का आयोजन किया गया. जिसमें जिलाधिकारी उमेश मिश्रा ने कहा कि हमारे देश के सैनिक कठिन परिस्थितियों में देश के विभिन स्थानों पर ड्यूटी कर अपने कर्टव्यों का निर्वहन करते हैं, अताह उन्हें अपनी व्यक्तिगत समस्याओं को निप्ताने के लिए बहुत कम समय मिल है. उन्होंने उक्त समस्या के दृष्टिगत सभी विभागिया अधिकारियों को निर्देश दिये, कि कोई भी सैनिक अगर अपनी किसी समस्या के समाधान के लिए उनके पास आए, तो उसका प्राथमिक्ता के आधार पर निस्तारं करना सुनिश्चित करें. उन्होंने य पस्थित भूत पूर्व सैनिकों की समस्या को गमभीरता पूर्वक सुनते हुए, संबंदित विभागिया अधिकारियों से फोन पर बात कर निस्तारं के निर्देश दिये, और उन्होंने आश्वस्त करते हुए कहा, कि सभी पूर्व सैनिक धर्य एवं सामन जसे के साथ प्रशासन का सहयोग करें. उनकी समस्याओं के निराकरन के लिए जिला प्रशासन प्रतिबद्ध है. उन्होंने विभागिया अधिकारियों को निर्देशित करते हुए कहा, कि पूर्व सैनिकों एवं उनके आश्वितों की शिकायतों एव समस्याओं को पूरी गमभीरता से सुने, और यथा संभब मौके पर ही उनका निस्तारन करना सुनिश्चित करें. इस अफसर पर जिलाधिकारी द्वारा जिले के पूर्व सैनिकों एवं उनके आश्वितों के भूमी विवाद, बैंक से रिन, पैंशन, शिक्षा, चिकित्सा, आर्थिक अनुदान, सैनिक से प्राप्त अन्य प्रकार की शिकायतों को बड़ी गंभीरता पूर्वक सुना गया, जिन में से कुछ शिकायतों को निस्तारन टेलीफोन के द्वारा संभंधित विभागिया अधिकारियों से मौके पर करा दिया, जबकि अफशेश शिकायतों को प्राथमिक्ता के आधा पर एवं पूर्ण गुनवत्ता के साथ निस्तारित कराने के निर्देश संबंधित अधिकारियों को दिये गए। पर मुख्य चिकित साथिकारी विजय कुमार गोयल। जिला सैनिक कल्यान एवं पुनर्वास अधिकारी कैप्टन एके गुपता। जिला अग्रणी बैंक प्रबंधक सहित संबंधित अन्य विभागिया अधिकारी उपस्थित थे। बिजनौर से नीरज कुमार की झाल